भारतीय रिज़र्व बैंक ने repo rate तो घटाया नहीं, लेकिन आम आदमी की परेशानी और अर्थव्यवस्था में छाई सुस्ती को दूर करने के लिए 3 बड़ी घोषणाएं की हैं। अब Online मिलेगा 50 लाख रुपए का कर्ज। RBI के गवर्नर shaktikanta das ने कहा है कि अब कोई भी व्यक्ति या फिर बैंक यानी एनबीएफसी कंपनी किसी को भी Online 50 लाख तक का Loan दे सकती है। पहले ये सीमा एक व्यक्ति के लिए 50,000 रुपए थी, वहीं कंपनियों के लिए 10 लाख रुपए की सीमा थी। ये सुविधा केवल पीयर टू पीयर प्लेटफॉर्म पर मिलेगी। हालांकि RBI ने दूसरी बड़ी घोषणा की है 10,000 रुपए का नया प्रीपेड कार्ड को लेकर। जल्द ही वो एक नया प्रीपेड कार्ड लॉन्च करने जा रही है, जिसका इस्तेमाल लोग शॉपिंग और अन्य दुकानों पर भुगतान के लिए कर सकेंगे। इस कार्ड में लोग एक बार में अधिकतम 10,000 रुपए की राशि को लोड कर सकेंगे। हालांकि इस कार्ड में केवल बैंक खाते से ही पैसा लोड या फिर रीलोड किया जा सकेगा। ये एक मोबाइल वॉलेट की तरह होगा। तीसरी बड़ी घोषणा है एटीएम की सुरक्षा को लेकर। RBI ने बैंकों से एटीएम की सुरक्षा को और पुख्ता करने के लिए कहा है। इसके लिए बैंकों से कहा जाएगा कि वो थर्ड पार्टी जो एटीएम का सर्वर और स्विच एप्लीकेशन देखती हैं, उनके साथ अपने करार को बदलें। इसमें सॉफ्टवेयर में बदलाव, सर्विलांस डेटा के स्टोरेज और एटीएम की निगरानी के लिए एक नया तंत्र विकसित करें। एटीएम में हो रहे फ्रॉड, क्लोनिंग और फिशिंग को रोकने के लिए सभी तरह के मुमकिन प्रयास करने होंगे। रिजर्व बैंक की ये 3 बड़ी घोषणाएं आने वाले दिनों में कितनी कारगर साबित होंगी, ये देखने वाली बात है। फिलहाल जनता के पैसे सुरक्षित और सहूलियतें देने की कोशिश की जा रही है। Video desk, amarujala.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।